तेज सिविल के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और हमारे जो राजस्थान इतिहास की पिछली क्लास चली थी उसके अंदर जो हमारे राजस्थान का मध्यकालीन इतिहास शुरू होता है उसकी हम पृष्ठभूमि, उसकी बैकग्राउंड जो है वो समझ रहे थे। ठीक है, ऋग्वेद के अंदर, Mahabharat के अंदर, रामायण के अंदर किस प्रकार चीज़ें चल रही थी, क्या किन शब्दों का राजस्थान के लिए उल्लेख हुआ है, वो शब्द हमने पढ़े थे। एक बार उसका रिविजन कर लेते हैं, उसके बाद हम राजस्थान के अंदर जो हमारी जनपदीय व्यवस्थाएं थी उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, ऋग्वेद के अंदर ऋग्वेद के अंदर राजस्थान के लिए एक शब्द का प्रयोग हुआ है और वो शब्द शब्द कौन सा है? ब्रह्मवर्त। ठीक है, किस कॉन्टेक्स्ट में हुआ है, किस संदर्भ में हुआ है? इस संदर्भ में हुआ है कि देवताओं द्वारा निर्मित भूमि और दो पवित्र नदियां सरस्वती और द्रुस्वती के मध्य जो क्षेत्र स्थित है वो क्षेत्र कौन सा है हमारा? वो है ब्रह्मवर्त। और वो आज का क्षेत्र कौन सा है? वो है हमारा राजस्थान। ठीक है, रामायण के अंदर हमें क्या राजस्थान के लिए उल्लेख मिलता है? रामायण के अंदर महर्षि वाल्मीकि ने राजस्थान के लिए, मारवाड़ के लिए एक शब्द का प्रयोग किया है, वो है मरुकांतार। और हमें यहां से पुष्कर की भी जानकारी मिलती है। ठीक है, उसके बाद Mahabharat, Mahabharat के अंदर हमें विराटनगर, बैराठ या मत्स्य जनपद की जानकारी मिलती है। जांगल प्रदेश, बीकानेर और उसके आसपास का जो क्षेत्र है जांगल प्रदेश का उल्लेख मिलता है। और सालो जाति, सालो जाति का उल्लेख मिलता है। और बनास नदी का जो तटवर्ती क्षेत्र है वहां के राजा श्रुतयुद्ध ने कुरुक्षेत्र में कौरवों की तरफ से युद्ध लड़ा था, इनकी जानकारी मिलती है। तो ऋग्वेद के अंदर राजस्थान के लिए किस शब्द का प्रयोग हुआ है? ब्रह्मवर्त का। रामायण के अंदर महर्षि वाल्मीकि ने राजस्थान के लिए या फिर मारवाड़ के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? मरुकांतर का। रामायण के अंदर हमें पुष्कर का भी उल्लेख मिलता है। Mahabharat के अंदर विराटनगर, मत्स्य जनपद या बैराट की हमें जानकारी मिलती है। और जांगल प्रदेश, बीकानेर का जो आसपास का क्षेत्र है उसकी हमें जानकारी मिलती है। सालो जाति का उल्लेख मिलता है और राजा श्रुतयुद्ध के बारे में जानकारी मिलती है। इसके बाद हमारे राजस्थान की जो जनपद युग था, राजस्थान का जो जनपद काल था, ये कब शुरू हुआ? और जो जनपदीय व्यवस्था थी, जो हमारे उत्तर के अंदर योधेय थे, दक्षिण चित्तौड़ के आसपास सीवी थे और अर्जुन भरतपुर और अलवर का जो क्षेत्र था वहां अर्जुनायन थे, साल्व थे अलवर वाले क्षेत्र के अंदर। तो ये लोग थे, ये कहाँ से आए? ठीक है, राजस्थान के अंदर इसका उदय उदय इनका कैसे हुआ, ये सारी चीजें जो हम एक बार समझेंगे इनको। जो जनपद युग का जो काल है वो काल है 300 ईसा पूर्व से, जो काल है इनका वो है 300 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी तक। जो जनपद युग का जो काल है वो कब है? 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक। कब रहा हुआ है? 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक। ये हमारे जनपद युग का काल, समय पीरियड रहा हुआ है। लेकिन एक और शताब्दी है, एक और समय काल है जिसका हमारे Rajasthan के अंदर बहुत प्रभाव है और उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट था। वो समय कौन सा है? वो समय है छठी शताब्दी ईसा पूर्व। वो समय पीरियड कौन सा है? वो समय काल कौन सा है? वो हमारा समय काल है छठी शताब्दी ईसा पूर्व, छठी शताब्दी ईसा पूर्व। ये जो समय है इसका Rajasthan के अंदर बहुत बड़ा इंपैक्ट था। क्या था? ये जो शताब्दी है यहीं से हमें भारत का विशद इतिहास मिलता है। क्या मिलता है? विशद इतिहास मिलता है। विशद का मतलब होता है स्वच्छ। यहाँ पर मोटा मोटा जो भारत का अपना तथ्यपूर्ण इतिहास है वो इस इस शताब्दी से शुरू होता है। ऐसा क्या हुआ था इस शताब्दी के अंदर? ये जो शताब्दी है ये धार्मिक और राजनीतिक दोनों दृष्टियों से क्रांतिकारी मानी गई। क्यों मानी गई है? धार्मिक दृष्टि से क्रांतिकारी क्यों है और राजनीतिक दृष्टि से क्यों क्रांतिकारी है? धार्मिक दृष्टि से इसलिए क्रांतिकारी है क्योंकि इसी शताब्दी के अंदर हमारे जैनों के 24वें तीर्थंकर महावीर स्वामी, महावीर स्वामी हुए और इसी शताब्दी के अंदर हमारे महात्मा बुद्ध हुए। इसी शताब्दी के अंदर कौन हुए हमारे? महात्मा बुद्ध। और इसी शताब्दी के अंदर हमारे महावीर स्वामी हुए। धार्मिक दृष्टि से तो क्रांतिकारी है, राजनीतिक दृष्टि से कैसे क्रांतिकारी है? क्योंकि उनके बाद जब नंद वंश का मगध साम्राज्य के ऊपर शासन चल रहा था और जब वो हट जाते हैं, उनका पतन हो जाता है और उनके बाद जब मौर्यों, मौर्यों का शासन स्थापित होता है तो राजनीतिक दृष्टि से भी क्रांतिकारी थी। तो जैनिज्म और बुद्धिज्म का, बौद्ध धर्म का और जैन संस्कृति का ये Rajasthan के ऊपर क्या इंपैक्ट था, या फिर Rajasthan के अंदर ये किन क्षेत्रों के अंदर पनप रही थी, हमें ये पढ़ना है मुख्यतः। ठीक है, तो Rajasthan के किन क्षेत्रों के अंदर ये दो दो संस्कृतियां थी, ये पनप रही थी। Rajasthan को हम दो टुकड़ों के अंदर बांटते हैं, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। इन संस्कृति का प्रसार प्रचार को मद्देनजर रखते हुए हम Rajasthan को दो टुकड़ों के अंदर बांटते हैं और वो दो भाग हैं, वो कौन से हैं? वो दो भाग है, एक है पूर्वी Rajasthan और एक है पश्चिमी Rajasthan. एक है पूर्वी Rajasthan और एक है पश्चिमी Rajasthan. हमारा जो पूर्वी Rajasthan है, यहां पर कौन कौन से बौद्ध स्थल थे? यहाँ पर बौद्ध, जो बौद्ध धर्म का था, ये पूर्वी Rajasthan के ऊपर प्रभाव था। बौद्ध धर्म का जो था वो Rajasthan के पूर्वी भाग पर इनका प्रभाव था और यहां पर इनका प्रसार प्रचार हुआ था। लेकिन यहां पर इनके कौन कौन से स्थल थे?
ठीक है, हमारा जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण है, एएसआई है, एएसआई के जो प्रथम महानिदेशक थे वो थे अलेक्जेंडर कनिंघम। अलेक्जेंडर कनिंघम। Rajasthan के अंदर अगर बौद्ध स्थलों को खोजने का अगर श्रेय किसी को दिया जाता है तो वो अलेक्जेंडर कनिंघम को जाता है। लेकिन 2016 के अंदर एक राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था, भारत के अतीत का पुनरावलोकन। वहां पर हमारे राजस्थान यूनिवर्सिटी जो विश्वविद्यालय है, राजस्थान विश्वविद्यालय आरयू है, यहाँ के इतिहास विभाग के एक प्रोफेसर है, वो है डॉक्टर निकी चतुर्वेदी जी। निकी चतुर्वेदी जी इतिहास विभाग के प्रोफेसर है और खुद शोध करता है। इन्होंने ये एक रिसर्च चल रही है इनकी, और इनकी रिसर्च चल रही है वो चल रही है भारत और चाइना के अंदर जो बौद्ध स्थल है उनको संदर्भित करते हुए इनकी एक शोध रिपोर्ट चल रही है। और जो उन वहां जो इन्होंने रिसर्च रिपोर्ट बनाई थी उन शोध को सम्मेलन के अंदर इन्होंने प्रस्तुत किया और वहां पर इन्होंने बताया कि Rajasthan को जिस बौद्ध धर्म की लहरों से अछूता समझा जा रहा है, वास्तव में वो बौद्ध धर्म की प्रमुख गतिविधियों का केंद्र रहा हुआ है, गतिविधियों का प्रमुख केंद्र रहा हुआ है। लेकिन अतीत के अंदर एक ऐसी चीजें हुई है, या फिर जो आक्रमण हुए उन्होंने बौद्ध स्थलों को पूरी तरीके से खत्म कर दिया। हम जब हूणों के आक्रमण पढ़ेंगे, Rajasthan के ऊपर जब हूणों के आक्रमण हुए थे तो उन्होंने Rajasthan के अंदर जितने भी बौद्ध स्थल थे उन सबको नष्ट कर दिया। ठीक है, और इन्होंने नई जगह भी बताई जो किसी भी पाठ्यक्रम या किसी किताब के अंदर वो हमें जगह नहीं मिलती है। ठीक है, इन्होंने जो जगहें बताई है वो हमें किसी किताब के अंदर भी नहीं मिलती है। इन्होंने नई गुफाओं के बारे में भी बताया जो बौद्ध धर्म से संबंधित थी। इनका मानना है कि Rajasthan के अंदर जो बौद्ध संस्कृति थी या बौद्ध धर्म के जो स्थल बन रहे थे वो 300 से 900 ईस्वी के आसपास बनने शुरू हो गए थे। 300 से बनने शुरू हुए, 900 तक आते आते वो पूरी तरीके से खत्म हो गए। ये इन्होंने अपनी शोध रिपोर्ट के अंदर प्रस्तुत किया है। तो Rajasthan के अंदर कौन से ऐसे स्थल थे जो बौद्ध संस्कृति से साम्यता रखते हैं या फिर बौद्ध संस्कृति के वो क्षेत्र केंद्र थे? एक तो आपको पता है जयपुर का बैराठ, बैराठ का अशोक का अभिलेख। अशोक ने तो खुद ने बौद्ध धर्म को अंगीकार कर लिया था। और हमें क्या पता चलता है पूर्वी Rajasthan से? झालावाड़, झालावाड़ के अंदर कोलवी की गुफाएं। आरपीसी ने कई बार क्वेश्चन पूछा है बौद्ध धर्म से संबंधित कोलवी की गुफाएं कहां पर स्थित है, या फिर झालावाड़ के अंदर कौन सा जो क्षेत्र है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है, वो हमारा कौन सा है? कोलवी की गुफाएं। यहां पर और भी क्षेत्र है, और भी जगह है, वो कौन सी? हथियागोड़ की, हथियागोड़ की गुफाएं। और भी जगह है, वो कौन सी है? बिनायगा। ये जो सारे केंद्र है ये बौद्ध संस्कृति के। निक्की चतुर्वेदी जी ने जो अपनी रिपोर्ट के अंदर जो बोला था, दौसा के अंदर का एक भंडारे क्षेत्र है, वो भी इन्होंने बौद्ध संस्कृति संबंधित बताया। टोंक का एक राम गांव है, वो भी बौद्ध संस्कृति संबंधित बताया। और नई गुफाएं भी मिली, 5 नई गुफाएं भी प्राप्त हुई है। तो हमें इन सारी चीजों से ये पता चलता है कि पूर्वी Rajasthan के अंदर बौद्ध संस्कृति पनप रही थी।
और सांची का एक दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व का एक अभिलेख है, वो ये बताता है, वो तो ये तक बताता है कि जो पुष्कर है, जो पुष्कर है ये भी बौद्ध संस्कृति से प्रभावित उस समय के अंदर। सांची का जो दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व का जो अभिलेख है वो ये बताता है कि पुष्कर है इस समय वो भी बौद्ध संस्कृति से प्रभावित था। तो यहां से हमें ये पता चल रहा है कि पूर्वी Rajasthan के अंदर बौद्ध संस्कृति पनप रही थी। इसका जो विस्तृत अपन चीजें समझेंगे वो Rajasthan का जब अपन प्राचीन इतिहास पढ़ेंगे, एंशिएंट Rajasthan History पढ़ेंगे, उसके अंदर समझेंगे। Rajasthan, पूर्वी Rajasthan के अंदर बौद्ध संस्कृति पनप रही थी। इसी के विपरीत पश्चिमी Rajasthan के अंदर जो थी वो थी जैन संस्कृति, यहाँ जैन धर्म का प्रचार प्रचार हो रहा था। इसके हमारे पास क्या प्रमाण मिलते हैं? इसके हमारे पास प्रमाण मिलते हैं प्राचीन जो जैन ग्रंथ है, प्राचीन क्या है, प्राचीन जो जैन ग्रंथ है, प्राचीन जैन ग्रंथ ये बताते हैं कि चार सौ संतानवे ईसा पूर्व, क्या है, चार सौ संतानवे ईसा पूर्व, चार सौ संतानवे ईसा पूर्व के अंदर एक जैन मुनि थे और उन जैन मुनि का नाम है स्वयं प्रभु। क्या नाम है उनका? स्वयं प्रभु। कौन थे? ये थे जैन मुनि। ये एक जगह पर जाते हैं और उस जगह का नाम है श्रीमाल। जगह का नाम क्या है? श्रीमाल। भीनमाल और जालोर का जो जालोर का जो क्षेत्र है वो श्रीमाल कहलाता था, ठीक है। बिजोली अभिलेख में जो हम पढ़ेंगे आगे जाके। श्रीमाल के राजा थे जैसन। श्रीमाल के राजा कौन थे? जैसन। जैसन के समक्ष इन्होंने हजारों लोगों को जैन धर्म की दीक्षा दी। तो यहां से हमें क्या पता चल रहा है? ये पता चल रहा है कि जब राजा खुद बैठकर किसी धर्म की दीक्षा ले रहा है, अशोक ने जब बौद्ध बौद्ध धर्म को जब ग्रहण किया था तो उन्होंने बौद्ध धर्म का कहां कहां तक प्रसार प्रचार किया, जो हम आज भी देखते हैं कि बौद्ध धर्म इंडोनेशिया से लेकर जापान तक फैला हुआ है। तो सम्राट अशोक ने जब बौद्ध धर्म का एक राजा होते हुए जब वो जैन संस्कृति को अपना रहा है और जैन धर्म को ग्रहण कर रहा है, तो हमें ये पता चल रहा है कि जैन संस्कृति का पश्चिमी Rajasthan के अंदर किस प्रकार का प्रभाव था। यही जो जैन मुनि है स्वयं प्रभु जी, यही एक और जगह पर जाते हैं और वो जगह है पद्मावती। वो जगह कौन सी है? वो जगह है पद्मावती। ये कौन सी जगह है? सिरोही का प्राचीन नाम है। किसका नाम है? सिरोही का प्राचीन नाम। यहां एक राजा है और उन राजा का नाम है पद्मसेन। उन राजा का नाम क्या है? पद्मसेन। पद्मसेन और उनके आश्रित, आश्रित, आश्रित यानी उनके जो दरबारी कवि हुआ करते थे, दरबार के अंदर जो मंत्री हुआ करते थे, उनके आश्रित प्रागवाट ब्राह्मण, इन सबको इन्हीं मुनि ने जैन धर्म की दीक्षा दी। जब दो क्षेत्रों के बड़े राजा, दो बड़े क्षेत्रों के जब राजा किसी धर्म को ग्रहण कर रहे हैं, अंगीकार कर रहे हैं, तो उससे हमें ये पुष्टि होती है, इस प्रमाण की पुष्टि होती है कि पश्चिमी Rajasthan के अंदर किस प्रकार थी जो जैन संस्कृति पनप रही थी। ठीक है, इसी वजह से कालांतर के अंदर जो जालोर के जैन है वो श्रीमाल कहलाए और जो सिरोही के ब्राह्मण थे वो पोरवाल कहलाए।
ये हमने बौद्ध धर्म और जैन संस्कृति का Rajasthan के किन भागों भागों के अंदर क्या प्रभाव था वो पढ़ा है। इसके बाद क्या होता है, मगध साम्राज्य के अंदर उस समय नंद वंश के जो शासक थे, नंद वंश की जो स्थापना मतलब जो उनका टाइम पीरियड है वो तीन सौ ईसा पूर्व से लेकर तीन सौ बाईस ईसा पूर्व तक रहा है। ठीक है, तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में मगध साम्राज्य के ऊपर नंद वंश के शासक घनानंद शासन कर रहे थे। तीन सौ छब्बीस के अंदर, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व के अंदर भारत के ऊपर उत्तर उत्तर पश्चिमी जो भारत है वहां पर सिकंदर का आक्रमण होता है। किसका आक्रमण आक्रमण होता है? सिकंदर का। सिकंदर का आक्रमण होता है। सिकंदर कहते हैं, अलेक्जेंडर थर्ड कहते हैं या अलेक्जेंडर मैसेडोनियस कहते हैं, महान सिकंदर, जिसका भारत का जो अपना ये उत्तरी और पश्चिमी क्षेत्र है यहां पर अटैक होता है। और उससे उनकी जो युद्ध की लड़ाई थी, जो उनका युद्ध हुआ था, वो हम भारतीय इतिहास के अंदर आप पढ़ते हैं, ठीक है, वो आप वहां विस्तृत तरीके से पढ़ेंगे। सिकंदर का अटैक होता है पंजाब वाले क्षेत्र के ऊपर। उस समय पंजाब की क्षेत्रीय जातियां थी, मतलब वहां की जो लोकल शक्तियां थी, वहां की जो क्षेत्रीय ताकतें थी, उन ताकतों को सिकंदर ने त्रस्त कर दिया। ये नहीं कि जो हम पढ़ते हैं कि वहां की जो क्षेत्रीय जातियां थी वो कौन सी थी, वहां की जो क्षेत्रीय जातियां थी वो क्षेत्रीय जातियां थी जीवी, योधे, अर्जुनायन। ये वहां की लोकल पावर थी। लोकल पावर मतलब कोई नॉर्मल जनजातियां नहीं थी, आम लोग नहीं थे, इनके पास वहां भी सत्ता थी, इनके पास वहां भी शक्ति थी, लेकिन इनके पास इतनी शक्ति नहीं थी कि ये सिकंदर का सामना कर सके। तो सिकंदर से इन्होंने पराजय स्वीकार की। सिकंदर ने जब इनको त्रस्त करना शुरू कर दिया, तब ये सारे लोग भागकर कहाँ आ गए? ये आ गए पंजाब के जस्ट नीचे का क्षेत्र है Rajasthan. ये वहां से भागकर आ गए Rajasthan वाले क्षेत्र के अंदर, और Rajasthan के अंदर आए और इन्होंने विभिन्न जगहों पर इन्होंने अपने राज्य की स्थापना कर दी। फिर वही जो लोग थे, यही जो जनपद है, कहां से आए ये जनपद? पंजाब से चलकर कहां पर आए? Rajasthan के अंदर। और Rajasthan के अंदर इन्होंने विभिन्न जगहों पर अपने सत्ता की स्थापना कर दी। कौन लोग थे वो? पंजाब की क्षेत्रीय जातियां थी। कहां पर स्थापना की? Rajasthan के अंदर। जैसे उत्तर के अंदर योधे, दक्षिण के अंदर चित्तौड़ के अंदर सीवी और अर्जुन अपने भरतपुर और अलवर का जो क्षेत्र था वो थे अर्जुनायन, अलवर वाले क्षेत्र के अंदर शाल्व। ये सारे लोगों ने यहाँ पर विभिन्न जनपदों की स्थापना कर दी और अपने राज्य को यहाँ पर शासित किया। यहां से उन्होंने शासन करना शुरू कर दिया। कहां से आए? सिकंदर के आक्रमण के परिणाम स्वरूप पंजाब की क्षेत्रीय जातियां सीवी, योधे, अर्जुनायन आदि जो लोग थे वो सारे Rajasthan के अंदर आ गए और Rajasthan के अंदर आकर उन्होंने अपने राज्य की स्थापना कर दी। तो इससे हमें यह पता तो चल गया कि Rajasthan के अंदर जो ये लोग थे, यहाँ पे Rajasthan के अंदर हमारे जो जनपद की स्थापना हुई वो कैसे हुई, इसका हमें पता चल गया, इसका हमें अनुमान हो गया। उसके बाद क्या होता है, सिकंदर का जब आक्रमण शुरू होता है, उस सिकंदर का जब आक्रमण होता है उस समय हमें मगध साम्राज्य के ऊपर शासन कर रहे थे नंद वंश के शासक घनानंद। ठीक है, तीन सौ बाईस के अंदर उनका शासन खत्म हो जाता है। तीन सौ इक्कीस ईस्वी के अंदर वहां पर मगध साम्राज्य के अंदर मौर्य शासन की नींव होती है। मौर्य वंश अपनी शासन का नींव रखते हैं। कौन थे वो? चंद्रगुप्त मौर्य। तीन सौ बाईस ईसा पूर्व से लेकर एक सौ पिचासी ईसा पूर्व के आसपास उनका शासन चला था मौर्यों का। वो आते हैं सत्ता के अंदर।
जब वो सत्ता के अंदर आते हैं तो मौर्यों का Rajasthan के ऊपर क्या प्रभाव था, हमें मुख्यतः ये पढ़ना है। मौर्यों के जो मौर्य वंश की जो नींव रखी थी चंद्रगुप्त मौर्य, तो चंद्रगुप्त मौर्य से ही हमारे Rajasthan के अंदर मौर्यों का प्रभाव था। चंद्रगुप्त मौर्य के समय से ही Rajasthan के अंदर मौर्यों का प्रभाव था। इसके हमारे पास क्या प्रमाण मिलते हैं? प्रमाण मिलते हैं कोटा का एक गांव है कणसवा, कणसवा से हमें एक अभिलेख मिलता है। कहां से मिलता है? कोटा से मिलता है। कोटा का एक गांव है कणसवा, वहां से हमें एक अभिलेख मिलता है। ये अभिलेख क्या बताता है? ये बताता है कि यहाँ पर मौर्य राजा धवल शासन कर रहे हैं। जब यहाँ उस क्षेत्र के अंदर मौर्य राजा धवल शासन कर रहे हैं, जो क्षेत्र आज हमारे Rajasthan का है, तो इससे हमें यह पता चलता है कि यहाँ पर मौर्यों का शासन तो था। ठीक है, इसके अलावा हमें क्या पता चलता है? दो किताबें, एक किताब है, एक किताब का नाम है कुमारपाल चरित। किताब का नाम क्या है? कुमारपाल चरित। और जो प्राचीन जैन ग्रंथ है, प्राचीन जैन ग्रंथ है, इनसे यह पता चलता है हमें कि एक तो चित्तौड़ का किला और एक चित्रांग तालाब, चित्तौड़ के अंदर ही है चित्रांग तालाब। इनका जो निर्माण है वो किसने करवाया? इनका जो निर्माण करवाया वो करवाया मौर्य राजा चित्रांगद ने। किसने करवाया? मौर्य राजा चित्रांग चित्रांगद ने। और हमें क्या मिलता है? चित्तौड़ के पास एक तालाब है मानसरोवर। मानसरोवर से मान मौरी का एक अभिलेख मिलता है। मान मौरी को हम जब बप्पा रावल पढ़ेंगे उस समय मान मौरी को पढ़ेंगे, कौन थे ये। मान मौरी का एक अभिलेख मिलता है जिसको किसको मिलता है? कर्नल जेम्स टोड को। तो यहां से हमें बड़ा बड़ा ये ज्ञात हो रहा है कि Rajasthan के अंदर मौर्यों का प्रभाव था, मौर्यों की सत्ता थी, मौर्यों यहाँ पर शासन कर रहे थे। यहां तक कि हम जब अशोक का साम्राज्य देखते, जब अशोक की डायनेस्टी देखते देखते हैं तो ये कहां से, आप देख लो, कलिंग से लेकर कलिंग से लेकर काबुल तक, बीच के अंदर हमारा Rajasthan का भी क्षेत्र आता है। बैराट का अभिलेख उसका साक्षी, उसका प्रमाण हमें बैराट का अभिलेख देता है कि Rajasthan के अंदर मौर्यों का शासन था। ठीक है, इसके बाद क्या स्थितियां होती है वो समझते हैं। मौर्यों का जो पतन है या फिर मौर्यों की जो शक्ति का ह्रास है वो 150 ईसा पूर्व के आसपास होना शुरू हो जाता है। 150 ईसा पूर्व के आसपास होना शुरू हो जाता है। हालांकि उनका एक ईसा पूर्व के आस तक उनका शासन चला था, लेकिन 150 ईसा पूर्व के आसपास उनका शासन खत्म होना शुरू हो जाता है। अब अगर किसी बड़ी शक्ति अगर खत्म हो रही हो, उनका ह्रास हो रहा हो, तो क्या स्थितियां बनेगी? स्थितियां ये बनेगी कि जो विदेशी हैं, जो किसी क्षेत्र के ऊपर अटैक करने की सोच के बैठे हैं, ठीक है, अगर किसी वहां बड़ी शक्ति का ह्रास हो रहा है तो वो आक्रमण करने की सोचेंगे। बिल्कुल स्थितियां यही बनी भारत के ऊपर जो उत्तरी और पश्चिमी क्षेत्र है वहां पर अटैक होता है। और अटैक किसका होता है? अटैक होता है 150 ईसा पूर्व के अंदर, 150 ईसा पूर्व के अंदर यूनानी शासक मिनेंडर का अटैक होता है। ठीक है, और मिनेंडर का अटैक कहां पर होता है? माध्यमिका नगरी चित्तौड़। कहां पर है? माध्यमिका नगरी चित्तौड़, ठीक है। इसके हमारे पास क्या प्रमाण है कि यहां पर इनके अटैक हुए थे? हमें एक तो सांबर के पास नलियासर, सांबर के पास नलियासर से हमें यूनानी शासकों के सिक्के और मुद्राएं मिलती है, ठीक है। और बैराठ और नगरी, यहां से भी इनके सिक्के और मुद्राएं हमें प्राप्त होते हैं। ये तो मतलब खुला साबित करता है कि भाई यहां पर यूनानी शासकों का आक्रमण हुआ था, ठीक है। लेकिन क्या स्थितियां बनती है जब इनका मूल स्थान था वो दूर होने की वजह से ये अपनी सत्ता यहाँ पर कायम नहीं कर पा रहे थे, और सत्ता कायम नहीं कर पा कर पा रहे थे तो एक और लोग थे जो इस ताक में बैठे थे कि इनका शासन यहाँ से खत्म हो जाए, तो अगर इनका शासन खत्म हो जाए तो हम आ जाए उत्तर भारत के अंदर, हम शासन स्थापित करना चाहते हैं। और उन लोगों का हुआ भी, जब इनका शासन खत्म हो गया, ईसा के जन्म से नब्बे वर्ष पहले से इनका शासन पूरी तरीके से यहाँ से खत्म हो गया, ठीक है। और प्रथम शताब्दी जो अपनी ईसा पूर्व की थी, उस समय पश्चिमी Rajasthan के ऊपर पश्चिमी Rajasthan के ऊपर आक्रमण होने शुरू हो गए। और किसके आक्रमण होने शुरू हो गए? वो हुए सीथियन। किसके होने शुरू हो गए? सीथियन हो गए। पहली बात तो सीथियन कोई एक जाति नहीं थी, सम्मिलित जाति थी, एक जाति नहीं थी, तीन जातियों को सम्मिलित रूप से सीथियन कहा जाता था। और वो तीन जातियां कौन सी थी? वो जातियां थी कुषाण, वो जाति थी शक, वो जाति थी पहलव। इन तीन जातियों को सम्मिलित रूप से सीथियन कहा जाता था। प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के अंदर से ही इन्होंने Rajasthan का जो पश्चिमी इलाका था वहां पर उन्होंने अटैक करने शुरू कर दिए। और जब ईसा के जन्म से नब्बे वर्ष पहले भारत से, Rajasthan से जब यूनानी शासकों का शासन खत्म हो जाता है, तब ये लोग जो है इन्होंने अपनी यहां पर जड़ें जमा ली। एक और बात है कि जो यूनानी शासकों ने जो अटैक, मिनेंद्र ने जो अटैक किया था, उसका जो हमें जानकारी भी मिलती है, ठीक है, जो हमारी प्राचीन किताब है उनसे हमें इस युद्ध की जानकारी मिलती है। कौन सी किताब है? एक तो पतंजलि का महाभाष्य है, ठीक है, और गार्गी संहिता है, और Mahabharat, यहां से भी इस युद्ध की जानकारी मिलती। क्या लिखा हुआ है इन किताबों में? इन किताबों में यह लिखा हुआ है कि यवन सर्वप्रथम कुसुमपुर, पाटलिपुत्र जो मगध साम्राज्य की राजधानी है, सर्वप्रथम यवन उसके ऊपर अटैक करेंगे, आक्रमण करेंगे, उसके बाद वो साकेत पर आक्रमण करेंगे और उसके बाद वो माध्यमिका नगरी पर आक्रमण करेंगे और उनका जो शासन है वो शक शासक खत्म करेंगे। ये तक लिखा हुआ है इन किताबों में। तो हमें इनकी जानकारी, हमारी प्राचीन किताबें जो है इनसे भी हमें इस जान, इस युद्ध की जानकारी मिलती है जो मिनेंडर ने अटैक किया था, ठीक है। और ईसा के नब्बे नब्बे वर्ष जन्म के नब्बे वर्ष पहले से यवनों का, यूनानी शासकों के यहाँ से शासन पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। और जब उनका शासन खत्म हुआ, सीथियनों ने आक्रमण करने शुरू कर दिए प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के अंदर से ही। और जब वो चले गए तो इन्होंने यहाँ पर अपनी जड़ें जमा ली और यहाँ पर इन्होंने अपनी सत्ता कायम कर ली। उनमें जो मुख्य थे वो थे कुषाण, अपने Rajasthan के अंदर और उत्तर भारत के अंदर मुख्य रूप से देखे तो वो थे कुषाण। कुषाणों कुषाणों के जो प्रसिद्ध शासक हुए थे कनिष्क, ठीक है, जो प्रसिद्ध शासक हुए थे। और हमारे पास कुषाणों को Rajasthan के अंदर से नलियासर से, तो हमने अभी पढ़ा था यूनानी शासकों के जहां से सिक्के मिलते हैं, नलियासर से कुषाण शासक हुविष्क, हुविष्क के भी हमें सिक्के प्राप्त होते हैं। इन लोगों ने जब यहां पर सत्ता स्थापित की तो हमारे जो जनपद थे वो इनके अधीन आ गए। लेकिन जनपदों को अपनी जगह बहुत प्यारी थी, उन्होंने कहा हमारी जगह पर कोई और आके आके आक्रमण करे नहीं, जब तक जिंदा है तब तो होने नहीं देंगे, तो क्या किया जाए, युद्ध शुरू करते हैं। दूसरी ईसा दूसरी शताब्दी जो थी ईस्वी, वहां से योद्धाएं और कुषाणों को मध्य संघर्ष होना शुरू हो गया और यहाँ पर योद्धाओं को बहुत बुरी बुरी पराजय मिली। फिर उससे क्या हुआ, उससे ये हुआ कि इन्होंने सोचा कि अकेले तो नहीं हो पाएगा, कुछ करना पड़ेगा, लोगों का साथ लेना पड़ेगा, अन्य जनपद थे उनको एक साथ करना पड़ेगा, उनके सेवा हम कुषाणों को पराजित नहीं कर सकते। मध्य भारत का जो हमारा मध्य भारत था, वहां पर उस समय एक जनपद स्थापित हो रखा था, उनकी एक शक्ति थी, मध्य भारत के अंदर एक शक्ति थी, एक नागा वंश शासन कर रहा था। भारतीय इतिहास के अंदर आप पढ़ेंगे, आप जब दूसरी या तीसरी शताब्दी से पढ़ेंगे, ठीक है, उस समय जब राजनीतिक स्थितियां थोड़ी अनियंत्रित चल रही थी, उस समय दक्षिण के अंदर वाकाटक बनते हैं, मध्य भारत के अंदर ये नागा वंश इन्होंने शासन स्थापित किया, और कुणिंद, मेघ, बहुत सारे आप आगे पावर्स पढ़ते हैं, शक्तियां पढ़ते हैं। हमारे भारतीय इतिहास के अंदर आप पढ़ते हैं मध्य भारत के अंदर नागा शक्ति का अस्तित्व था। नागा वंश का एक शाखा थी, ब्रांच थी, वो ब्रांच थी भारशिव। कौन सी ब्रांच थी वो? भारशिव। भारशिवों ने 150 ईस्वी के अंदर, तब 150 ईस्वी के अंदर अन्य जितने भी जो क्षेत्रीय जनपद थे उन सब की सहायता लेकर भारत के अंदर से कुषाणों का जो शासन था वो पूरी तरीके से खत्म कर दिया। कुषाणों का जो शासन था उसको क्या कर दिया? पूरी तरीके से खत्म कर दिया। लेकिन उस समय Rajasthan के उत्तर के अंदर कुषाणों का शासन अभी भी स्थापित था, उनको किसने खत्म किया वो पढ़ दे, ठीक है। भारशिवों ने उत्तर भारत के अंदर से कुषाणों का शासन खत्म कर दिया। कहां कहां से किया? मध्य प्रदेश से, ठीक है, Rajasthan का जो पूर्वी इलाका था वहां से, और पंजाब से। पंजाब से इन्होंने पूरी तरीके से कुषाणों को खत्म कर दिया। इस विजय के उपलक्ष्य के अंदर भारशिवों ने वाराणसी के अंदर वाराणसी के अंदर दस अश्वमेध यज्ञ करवाए, दस अश्वमेध यज्ञ करवाए, ठीक है। और ये जगह आज भी है, वाराणसी के अंदर दशा अश्वमेध घाट नाम से आज भी एक जगह है, आप जाए तो दर्शन करके आए। वो इसी के उपलक्ष्य में है कि भारशिवों ने किनको पराजित किया? कुषाणों को पराजित किया। उसके बाद ये था कि उत्तर Rajasthan के अंदर आज भी वही स्थितियां थी कि कुषाण शासन कर रहे थे, ठीक है। हमारे रुद्रदामन जो शक शासक थे उनका एक अभिलेख मिलता है, ठीक है, और रुद्रदामन शासक के अभिलेख के अंदर योद्धाओं के बारे में कुछ लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है कि जो योद्धे थे वो वीरता के लिए प्रसिद्ध है, वीरता के लिए विख्यात है। उनके एक सेनापति थे, कुमार नामी, उनके एक सेनापति थे कुमार नामी, और ये इतने वीर हुए कि उत्तर Rajasthan के अंदर से इन्होंने कुषाण, शक, रसिक, तुरवार जितने भी ये विदेशी जातियां थी इनको पूरी तरीके से खत्म कर दिया। वैसे जो कुषाणों का शासन खत्म हुआ था भारत से पूरी तरीके से वो तीन सौ पिचासी ईस्वी के आसपास हुआ था, लेकिन उनकी जो पावर थी, जो शक्ति थी, जिस शक्ति से उन्होंने प्रवेश किया था, जिस प्रकार कनिष्क कनिष्क ने अपना प्रभाव जमाया था, वो प्रभाव उस समय ही खत्म हो गया था एक सौ पचास के अंदर ही, जब भारतीयों ने इनके ऊपर अटैक करके इनको यहाँ से बाहर निकाल दिया था। अब चीजें क्या होती है, चीजें ये होती है कि अब कुषाण यहाँ से चले गए, मौर्यों के बाद अगर कोई शक्ति आई जिसने उत्तर भारत के अंदर राजनीतिक जो व्यवस्थाएं अनियंत्रित हो गई थी उनको नियंत्रित किया था, तो वो कुषाण थे, ठीक है। और जब कुषाण चले गए तो वापस भारत की जो उत्तर उत्तर भारत की जो राजनीतिक व्यवस्थाएं थी वो वापस अनियंत्रित हो गई, डगमगा गई। अब कौन है कि एक और शक्ति थी जो आ रही थी उस समय सत्ता के अंदर, और वो उत्तर भारत की एक बड़ी शक्ति के रूप में उभर रही थी, और वो शक्ति कौन थी? वो शक्ति थी गुप्त। वो शक्ति कौन सी थी? वो शक्ति थी गुप्त। गुप्तों गुप्तों का जब शासन मगध साम्राज्य के अंदर स्थापित होता है तो उन्होंने उत्तर भारत के अंदर पूरी तरीके से अपना शासन स्थापित कर लिया। हमें पूरा नहीं पढ़ना गुप्तों के बारे में, हमें इतना पढ़ना है कि गुप्तों के कौन से शासक शासक का हमारे Rajasthan से संबंध है, यहाँ पर उस समय जो हमारे Rajasthan के जनपद थे उनसे संबंध थे, वो कौन है? समुद्रगुप्त। क्या संबंध है? समुद्रगुप्त का एक इलाहाबाद का अभिलेख है। कहाँ का अभिलेख है? समुद्रगुप्त का एक इलाहाबाद का अभिलेख है, और ये अभिलेख ये बताता है कि Rajasthan के अंदर जो ये जनपद है ये चौथी शताब्दी तक बने रहे, चौथी शताब्दी तक इनका अस्तित्व रहा, उसके बाद खत्म हो गया। ये कहां से हमें पता चलता है? समुद्रगुप्त के इलाहाबाद अभिलेख से। समुद्रगुप्त ने Rajasthan के अंदर क्या किया? उस समय समुद्रगुप्त के समय Rajasthan के दक्षिण के अंदर शक शासक रुद्रदामन द्वितीय शासन कर रहे थे। कौन शासन कर रहे थे? समुद्रगुप्त के समय Rajasthan का जो हमारा दक्षिण वाला जो भाग है वहां पर शासन कर रहे थे रुद्रदामन सेकंड। कौन थे ये? ये शक शासक, ये शासन कर रहे थे। तीन सौ पचास के अंदर जब समुद्रगुप्त अटैक करते हैं इनके ऊपर तीन सौ पचास ईस्वी के अंदर, तो समुद्रगुप्त ने इनको परास्त किया। क्या कर दिया? परास्त कर दिया। और अगर समुद्रगुप्त के विजय अभियानों को हम देखें तो समुद्रगुप्त ने किसी भी राज्य को या फिर किसी भी जनपद को पूरी तरीके से खत्म नहीं किया। उसने जो विजय अभियान किए वहां से हमें यह पता चलता है कि उसने किसी भी राज्य को पूरी तरीके से खत्म नहीं किया। तो क्या किया? उनको करदाता बना दिया। क्या बनाया उनको? उनको करदाता बना दिया, टैक्स पेयर बना दिया, उनसे टैक्स लेना शुरू किया। हमें यहां से क्या पढ़ना है? हमें यहां से यही पढ़ना है कि समुद्रगुप्त ने Rajasthan से और Rajasthan के जनपदों से कर वसूला था।
क्या वसूला था? कर वसूला था। हमें इतना ही याद रखना यहाँ से, ठीक है। और हमें गुप्तों का क्या क्या प्रमाण है जो यहाँ Rajasthan में मिलते हैं? सिक्के मिलते हैं गुप्तों के। कहाँ से मिलते हैं? एक तो नगला छैल, नगला छैल अपना बयाना भरतपुर, बयाना भरतपुर का जो क्षेत्र है, यहाँ से नगला छैल के इनके सिक्के मिलते हैं। और रेड और सुखपुरा, कहाँ पर है ये? टोंक, यहां से हमें इनके सिक्के मिलते हैं। और कहां से मिलते हैं? अहेड़ा, ये कहां पर है? ये केकड़ी के अंदर जो हमारा नया जिला बना है, यहां से भी हमें इनके सिक्के मिलते हैं। और क्या प्रमाण मिलते हैं? और भी मिलते हैं। बड़वा बारह का, बड़वा बारह का हमें गुप्तकालीन एक अभिलेख मिलता है। किसकी जानकारी देता है? मौखरी वंश की। पढ़ेंगे हम इसको बाद में। मौखरी वंश जब गुप्त का, गुप्तों का जब पतन होना शुरू हो गया था तो तीन शक्तियां थी जो उभर रही थी, वो ये थे, मौखरी वंश थे, पुष्यभूति वंश थे, ये जो कर रहे थे। तो गुप्त बड़वा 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 बारह का जो हमें गुप्तों का अभिलेख मिलता है, वहां से मौखरी वंश की जानकारी मिलती है जो गुप्तकालीन है। अहेड़ा, केकड़ी, सुखपुरा, रेड टोंक, नगला छैल, बयाना, कई जगह है। भीमलाट, तालाबला, विष्णुवर्धन, वरिक की भी हमें जानकारी मिलती है और उनके बारे में बोला गया कि वो गुप्तों के सामंत थे, तो वो उनकी भी हमें वहां से जानकारी मिलती है। यहाँ से हमें ये पता चल रहा है, मुख्यतः हमें यही जानना है, ये पता चलता है कि मौर्यों के मौर्य काल के अंदर हमारा Rajasthan क्या था, क्या प्रमाण मिलते हैं, क्या पुष्टि है उनके अंदर, गुप्त काल के अंदर हमारे Rajasthan की क्या स्थिति थी, वो सारी चीजें पता चलती। समुद्र समुद्रगुप्त के बाद कालांतर के अंदर गुप्तों के एक शासक बनते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय, और चंद्रगुप्त द्वितीय के समय से ही थोड़े थोड़े विदेशी आक्रमण होने शुरू हो गए थे। किस किन के शुरू हो गए थे? हुणों के आक्रमण होने शुरू हो गए थे, ठीक है। और जब चंद्रगुप्त के समय आक्रमण होने शुरू हुए तो चंद्रगुप्त ने यह सोचा कि ये जो जनपद है इनका मैं क्या करता हूँ कि ये तो साथ तो देंगे नहीं, ठीक है, ये अपने साथ तो आएंगे नहीं, हालांकि है अपने अधीन, अपने को टैक्स दे रहे हैं, समुद्रगुप्त के काल से टैक्स दे रहे हैं, लेकिन अपने साथ तो नहीं है, क्या किया जा सकता है, मैं इनको पूरी तरीके से खत्म करूंगा। पूरी तरीके से खत्म का मतलब क्या है कि वहां पर प्रतिनिधि के रूप में भी वो नहीं बैठे, वहां पर शासन जो पूरा क्षेत्र है उसको मैं अपने राज्य के अंदर सम्मिलित करता हूं और वहां पर उनका प्रतिनिधि भी नहीं बैठेगा जो अभी है, मैं मेरा प्रतिनिधि वहां नियुक्त करूंगा। चंद्रगुप्त ने Rajasthan के जितने भी जनपद थे उनको पूरी तरीके से खत्म करने की कोशिश की और इसका दुष्परिणाम क्या हुआ? दुष्परिणाम ये हुआ कि गुप्तों की तो शक्ति का ह्रास हुआ सो हुआ और उसके साथ इन जनपदों की भी शक्ति का ह्रास हुआ। इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम ये हुआ कि जो विदेशी उस समय आक्रमण कर रहे थे उनको खुली छूट मिल गई। किस चीज की खुली छूट मिल गई उनको कि अब ना तो गुप्तों की शक्ति कम हो रही है, इन जनपदों की भी शक्ति कम हो रही है, तो अटैक कर दो। हुणों के आक्रमण होने शुरू हो गए। अब शक्तियां तो इनके पास है नहीं, और उन्होंने एक बार तो भयंकर त्रस्त कर दिया। यहाँ उन्होंने जब Rajasthan के अंदर एंट्री ली, उन्होंने उन्होंने Rajasthan के अंदर जब प्रवेश किया तो जितने भी बौद्ध स्थल थे, क्या थे? जितने भी बौद्ध स्थल थे इन सबको नष्ट कर दिए। उसमें आप बैराट ले लें, रंगमहल ले लें, इन्होंने जो जो हूण थे मध्य एशिया की बर्बर जाति थी, ठीक है, ये थे ही ऐसे, तो इन्होंने जितने भी बौद्ध स्थल थे उन सबको नष्ट कर दिया। और गुप्तों को तो इतना परेशान किया था इन्होंने जिसकी तो कोई सीमा ही नहीं है। जब अगर भारतीय इतिहास के अंदर आप पढ़ेंगे तब आपको पता भी चलेगा। और हुणों के जो दो प्रसिद्ध शासक भी आप पढ़ते हैं, ठीक है, तोरमाण और उनके पुत्र मिहिरकुल। तोरमाण और ये मिहिरकुल वही है जिन्होंने बारडोली के अंदर शिव मंदिर का निर्माण करवाया। तोरमाण और मिहिरकुल। जब हम अल्लट पढ़ेंगे तब भी हुणों के बारे में हम जानकारी, हुणों के बारे में तब भी हम पढ़ेंगे। आलू रावल जो हमारे चित्तौड़ के हुए थे अल्लट, उन रावल उन रावल अल्लट, उनके बारे में भी पढ़ेंगे तब भी हुणों को पढ़ेंगे। तो हुणों ने जब आक्रमण करने शुरू किए उस समय गुप्तों को पूरी शक्ति को इन्होंने खा लिया उनका। और गुप्तों ने जब जनपदों के ऊपर आक्रमण किए तब दोनों की जनपदों की शक्ति का ह्रास हुआ। तो जनपद तो वैसे ही कुछ नहीं कर पा रहे थे, हुणों से उनका सामने का कोई था ही नहीं कि वो उनको परास्त कर सके। लेकिन इनसे गुप्त त्रस्त तो हुए थे, लेकिन गुप्तों ने बाद में जो क्षेत्रीय जनपद थे उन सबसे सहायता लेके हुणों को Rajasthan से और उत्तर भारत से निकाल दिया। लेकिन उनको निकालने के अंदर उनकी शक्ति पूरी तरीके से खत्म हो गई और गुप्त पतन की तरफ बढ़ रहे थे। अब क्या होगा, अगर एक शक्ति पतन की तरफ जा रही है, शक्ति का ह्रास हो रहा है, तो दूसरी शक्ति बढ़ेगी। कोई एक और आदमी है, कोई एक और जगह है जो अपनी उन्नति करेगी। अगर एक शक्ति कम होगी तो दूसरी बढ़ेगी। गुप्तों का जब गुप्तों की गुप्तों की जब शक्ति कम हो रही थी तब भारत के अंदर, उत्तर भारत के अंदर एक और शक्ति थी और वो बढ़ रही थी। वो कौन थी? एक जगह है थानेसर। थानेसर कहाँ पर है? हमारा हरियाणा के अंदर है। ये जो थानेसर है ये हमारे पवित्र स्थलों में से एक है, शक्तिपीठों में से भी एक है। थानेसर राजधानी थी और किसकी थी? प्रभाकर वर्धन। अब ये प्रभाकर वर्धन कौन है? प्रभाकर वर्धन पुष्यभूति वंश के शासक है। कौन है? पुष्यभूति वंश के प्रभाकर वर्धन की राजधानी कौन सी है? थानेसर। यहां पर वो राज कर रहे थे, ठीक है। और जब इनकी शक्ति कम हो रही थी, ये अपनी शक्ति को बढ़ा रहा था और साम्राज्य का विस्तार कर रहा था। प्रभाकर वर्धन ने हुणों को ठोक के बाहर निकाल दिया, बहुत बुरी तरीके से पीट पीट के हुणों को बाहर निकाला। इसके लिए ही प्रभाकर वर्धन जो प्रसिद्ध है, अगर मैं मानूं मेरे हिसाब से प्रभाकर वर्धन प्रसिद्ध होने चाहिए तो हुणों को यहाँ से बाहर निकालने के अंदर ही वो प्रसिद्ध होने चाहिए कि उन्होंने पूरी तरीके से हुणों को खदेड़ के बाहर बाहर निकाल दिया उत्तर भारत से। ये अपनी शक्ति को बढ़ा रहे थे और अपनी शक्ति को बढ़ाते बढ़ाते ये कहाँ तक चले गए? ये सब चले गए सिंधु के प्रांत तक, सिंध तक जाते हैं, ठीक है। और सिंध से चले हुए वो कहाँ तक आते हैं? प्रभाकर वर्धन यहाँ पर आते हैं Rajasthan के अंदर, ठीक है। सिंध से चले हुए कहाँ तक आ जाते हैं? Rajasthan के अंदर आते हैं। और जब प्रभाकर वर्धन ने Rajasthan के अंदर प्रवेश किया उस समय Rajasthan के अंदर एक जाति थी जो जिस शक्ति का, एक शक्ति का उदय हो रहा था उस समय Rajasthan के अंदर। कौन सी शक्ति थी? वो थी प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार।
प्रतिहार शक्ति भीनमाल के अंदर उदय हो रही थी। जब प्रभाकर वर्धन अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए निकला है और सिंध वाले क्षेत्र से सबको हराते हुए Rajasthan के अंदर उसने प्रवेश लिया है, तो Rajasthan के अंदर ऐसा तो है नहीं किसी को बख्शेगा। तो प्रभाकर वर्धन ने क्या किया, गुर्जर प्रतिहारों को और भीनमाल को पूरी तरीके से पूरी तरीके से नष्ट कर दिया, खत्म कर दिया। आरपीसी ने कई बार क्वेश्चन पूछा है, भीन भीनमाल के अंदर गुर्जर प्रतिहारों ने जब अपनी सर्वप्रथम शक्ति का उदय किया था, यहाँ पर जब वो अपनी सत्ता की स्थापना की थी, तो किस शासक ने इनकी शक्ति को नष्ट किया था और वो, वो लोग वो कौन था आदमी, वो था प्रभाकर वर्धन। इन्होंने इनकी शक्ति को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया। अब क्या, अब चीजें क्या होती है, गुप्तों का पतन होना शुरू हो गया, ठीक है। पांचवी शताब्दी के अंदर पूरी तरीके से, पांचवी शताब्दी के अंदर पूरी तरीके से गुप्तों का पतन शुरू हो गया, ठीक है। और गुप्तों के पतन के साथ ही, गुप्तों के पतन के साथ ही क्या हुआ था, अपने भारत के अंदर से जितनी भी जनपदीय और गणतंत्रीय व्यवस्थाएं थी, जो गणतंत्र गणतंत्रीय व्यवस्थाएं थी वो भी पूरी तरीके से खत्म हो गई। किसके साथ? गुप्तों के साथ। अब गुप्त वंश का भी शासन नहीं रहा, अब ये जो जनपद थे ये भी खत्म हो गए। पांचवी शताब्दी तक आते आते ना योधे रहे, ना अर्जुन रहे, ना शिवी रहे, इनका भी जो था वो शासन पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। और थानेसर के अंदर प्रभाकर वर्धन अपने साम्राज्य का विस्तार कर रहे थे और जो इनकी राजधानी थी वो थी थानेसर। और प्रभाकर वर्धन के बेटे हैं, भारतीय इतिहास के अंदर आप ढंग से पढ़ेंगे ये सब, प्रभाकर वर्धन के बेटे हैं हर्षवर्धन। कौन है? हर्षवर्धन। और जो ये है, ये राजधानी कहाँ से लेके आ जाते हैं, इनकी राजधानी जो थानेसर थी वो वहां से राजधानी लेके आ जाते हैं कन्नौज, ठीक है। जब उत्तर भारत के अंदर गुप्तों का जब पतन हुआ तो गुप्तों का पतन शुरू हुआ तो पुनः वही स्थितियां बनी कि राजनीतिक व्यवस्थाएं डगमगा गई, अनियंत्रित हो गई। तब उस समय उत्तर भारत के अंदर हर्षवर्धन ने अपने साम्राज्य की स्थापना की और उत्तर भारत के अंदर इन्होंने वापस राजनीतिक जो अव्यवस्थाएं हुई थी उन सबको नियंत्रित किया, ठीक है। और वो अपनी राजधानी थानेसर से कहां लेके आ गए? कन्नौज। गुप्तों की जो राजधानी थी, गुप्तों की राजधानी थी वो थी पाटलिपुत्र, ठीक है। मगध साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर छठी शताब्दी ईस्वी तक उत्तर भारत की राजनीतिक गतिविधियों का प्रमुख केंद्र बिंदु रही। अब वहां से उसकी भी गौरव, उसकी भी अस्मिता थी, वो भी नष्ट हो चुकी, गुप्तों का शासन भी खत्म हो खत्म हो चुका। और उस समय उत्तर भारत के अंदर एक नई शक्ति का उदय हो रहा था, एक नई शक्ति की उदय हुआ और वो जो शक्ति थी वो थी पुष्यबंती पुष्यभूति वंश के शासक हर्षवर्धन, जिनकी राजधानी कन्नौज। अब जो कन्नौज है वो उत्तर भारत की राजनीतिक गतिविधियों का प्रमुख केंद्र बिंदु बन गया, ठीक है। और छह सौ सैंतालीस के अंदर, कब? छह सौ सैंतालीस के अंदर छह सौ सैंतालीस के अंदर हर्षवर्धन की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। छह सौ सैंतालीस के अंदर जब हर्षवर्धन की मृत्यु होती है उस समय क्या होता है, उस समय ये होता है कि जब हर्षवर्धन की मृत्यु हुई तो उस समय जितनी भी Rajasthan की क्षेत्रीय ताकतें थी, जो लोकल पावर थी, जो बैठी थी कहीं, जनपद काल खत्म हो गया, जनपद काल जब खत्म हो गया तो Rajasthan की जितनी भी जगहें थी वो पूरी तरीके से स्वतंत्र हो गई। और हर्षवर्धन की जब मृत्यु हुई, ये सारे Rajasthan का जो क्षेत्र था हर्षवर्धन के अधीन था, और जब हर्षवर्धन की मृत्यु हुई तब यहाँ के जो लोग थे वो सारे स्वतंत्र हो गए। और जब वो स्वतंत्र हुए तो क्या हुआ, हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद Rajasthan के अंदर एक नई शक्ति का उदय हो रहा था, भारत के अंदर एक नई शक्ति का उदय हो रहा था। जो नए लोग थे वो सत्ता के अंदर आ रहे थे, प्रभुत्व के अंदर आ रहे थे। और वो नए लोग कौन थे? वो लोग थे राजपूत। कौन थे वो? राजपूत। और यहां से हमारे Rajasthan का मध्यकालीन इतिहास शुरू होता है सातवीं शताब्दी से कि राजपूत, राजपूत काल का हो, राजा महाराजाओं का काल का हो, या Rajasthan का मध्यकालीन जो इतिहास है वो होता है शुरू हर्षवर्धन की मृत्यु के साथ। और हम पढ़ेंगे अगली class के अंदर ये कि राजपूतों की उत्पत्ति कहाँ से हुई, इतिहासकारों के क्या मत है, और, और भी क्या भी चीजें हैं वो सारी अपन पढ़ेंगे कल की class के अंदर। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।